नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मेरा नाम श्याम है, आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस नए ट्यूटोरियल में आप सभी लोगों का स्वागत है। रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, आप वीडियो अंत तक देखें जिससे कि कंप्लीट जानकारी आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों आ, मेरे बहुत सारे ऐसे भाई हैं जो DIAGZONE सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहे हैं और पिछले कुछ दिनों से कंटिन्यूसली मेरे पास कॉल्स आ रहे हैं, मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं और सभी भाइयों की केवल एक ही प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। प्रॉब्लम जुड़ी हुई है DIAGZONE सॉफ्टवेयर से और हो सकता है जो भाई इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें भी इस टाइप की प्रॉब्लम आई हो। तो अगेन आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ आप वीडियो अंत तक देखें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो प्रॉब्लम है वो किन किन वजह से आती है और उससे सॉल्व करने के लिए क्या-क्या तरीके हैं। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम है ये वाली इंफॉर्मेशन नीचे लिख के आएगा DISACCORDING between in between the software serial number and smart box serial number, please download and update again और CONTACT LOCAL DEALER। तो दोस्तों होता यह है कि जैसे ही आप किसी गाड़ी को स्कैन करने की कोशिश करते हैं तो आपको इस टाइप का वार्निंग मिलेगा और जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे सॉफ्टवेयर वापस हो जाएगा और आप गाड़ी स्कैन नहीं कर पाएंगे। आप कितनी बार कोशिश कर लो आपको इस टाइप का वार्निंग मिलेगा। तो बात कर लेते हैं कि ये प्रॉब्लम आता क्यों है। तो मेनली ये प्रॉब्लम तीन वजह से आता है। पहली वजह जो कॉमन है और अभी पिछले जितने भी मेरे पास कॉल्स आए हैं, मैसेज आए मैसेजेज आए हैं, उन सभी का एक ही तरीके से उन सब का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो मैं बताता हूँ आपको कि ये प्रॉब्लम क्यों आता है। तो दोस्तों होता कुछ यूँ है कि जैसे ही आप अपना DIAGZONE सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं, यहाँ पर मैंने ओपन किया, थोड़ी देर लोड होगा और अगर आपका मोबाइल इंटरनेट से कनेक्टेड है, मोबाइल या टैबलेट कोई सा भी ऐसा डिवाइस जिसमें आप ये सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर कोई मैसेज आएगा, जैसे कोई अपडेट आया है, तो आप लोग क्या करते हैं, सिंपली आप अपडेट वाले ऑप्शन में जाते हैं। थोड़ी देर के लिए रिफ्रेश होगा, मुश्किल से एक मिनट के लिए।
यहाँ पर। और फॉर एग्जांपल हुंडई का कोई नया अपडेट आया है तो यहाँ पर I N वाले सेक्शन में आपको दिखेगा। अगर आपने ऑलरेडी हुंडई इंस्टॉल करके रखा है या अपडेट करके रखा है, जो भी आप बोलें, और जो आपने अपडेट नहीं किए हैं वो डाउनलोडेबल में आएंगे। जो ब्रांड आपने अपडेट नहीं किए हैं वो डाउनलोडेबल में आते हैं और जो आप अपडेट कर चुके हो वो I N में आता है। तो होता ही है कि फॉर एग्जांपल हुंडई का कोई नया अपडेट आ गया तो ज़्यादातर मेरे भाई क्या करते हैं, वो यहाँ से नीचे वाले बॉटम लेफ्ट कॉर्नर से अनसेलेक्ट करते हैं, हुंडई को सेलेक्ट करते हैं और उसे अपडेट कर देते हैं। तो उन्हें लगता है कि हाँ ये मेरा अपडेट हो गया, और प्रॉब्लम वहीं से शुरू होती है। जैसे ही वो अपडेट करते हैं उसमें उस टाइप का बॉन्डिंग आना स्टार्ट हो जाता है। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि हमेशा ऐसा होगा, ये होता कब है ये मैं आपको बताता हूँ। होता ये है कि जब डेवलपर सॉफ्टवेयर के अपडेट के साथ जब इसका जो मेन सॉफ्टवेयर है उसका भी अपडेट दे देता है। मेन सॉफ्टवेयर बोलें तो ये जो तीन फाइल आपको दिखाई दे रही हैं, <clears throat> डायाग बेस सर्विस, डायगजोन प्रो और बिन बिन रिकॉग्निशन का इसमें कोई रोल नहीं होता। ये दो दो अब अब दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, पहला नंबर, दो, दूसरा नंबर। अगर इसमें भी अगर कोई अपडेट आ जाता है और उस केस में आप अकेला उस पर्टिकुलर कार ब्रांड को अपडेट कर लेते हैं और उसे स्कैन करने की कोशिश करते हैं, उस उस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने की कोशिश करते हैं बिना इसका main software use main software update किए, जो डायगजोन प्रो के नाम से है, तब आपको उस टाइप का वार्निंग मिलेगा। मैं एक बार दोबारा से रिपीट करता हूँ, अगर डेवलपर ने कार ब्रांड के अपडेट के साथ डायगजोन प्रो, ये जो वर्जन आपको दिखाई दे रहा है one point zero zero point zero five two, इसका भी अगर कोई अपडेट दे दिया है और उस केस में आप अकेला कार ब्रांड को अपडेट कर लेते हैं बिना इसके मेन सॉफ्टवेयर को अपडेट किए, तब आपको उस टाइप का प्रॉब्लम आएगा। पिछले जितने भी मेरे पास कॉल्स आए हैं, मैसेजेज आए हैं, उन सभी की प्रॉब्लम यही थी। मैंने सबको ये ए पी के फाइल लेटेस्ट वाला भेजा, सब लोगों ने उसे अपडेट किया, उन सब का काम हो गया, उनकी जो समस्या थी वो सॉल्व हो गई। तो मेनली जो प्रॉब्लम आती है वो इस वजह से आती है। एक बात ये हो गई हमारी। अब बात कर लेते हैं दूसरी, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। दूसरी प्रॉब्लम ये होती है कि फॉर एग्जांपल आप सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहे हैं, काफ़ी दिनों से इस्तेमाल कर रहे हैं और अचानक से आपका सब्सक्रिप्शन एक्सपायर हो जाता है, आपको लगता है कि इसे मुझे रिन्यू कराना चाहिए। आप किसी दूसरे डीलर से कांटेक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल अभी आपने पिछले साल आपने मुझसे अपडेट लिया था और इस साल अगर आप किसी दूसरे बंदे से अपडेट लेंगे तो ये जाहिर सी बात है कि वो आपको नया आईडी पासवर्ड देगा, क्योंकि हर डीलर का अपना अपना सिस्टम होता है। तो वो आपको नया आईडी पासवर्ड देगा, उस आईडी पासवर्ड को डाल के आप कोई एक पर्टिकुलर ब्रांड अपडेट कर लेते हैं। जैसे पहले से आप सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहे थे तो उसमें तो आपने सारे अपडेट करके रखे होंगे, लेकिन जब आप नया आईडी पासवर्ड डालते हैं तो आपको लगता है कि अभी तो मेरे बाकी के तो अपडेट हैं ही, मैं किसी एक को ब्रांड को अपडेट कर लेता हूँ। तो जब आप ऐसा करते हैं तो आईडी पासवर्ड बदलने की वजह से जो ब्रांड आपने उस आईडी पासवर्ड के साथ अपडेट किया है वो तो काम करना शुरू कर देगा, अच्छे से काम करेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन बाकी के जो ब्रांड थे वो जो पुरानी आईडी पासवर्ड के साथ चल रहे थे वो सारे के सारे ब्रांड काम करना बंद कर देंगे और आपको सेम मैसेज मिलेगा वही DISACCORDING वाला। तो अब आप लोग पूछेंगे कि इसका समाधान क्या है। समाधान इसका ये है कि आप फाइल मैनेजर के अंदर जाइए, वहाँ पर आपको DIAGZONE के नाम से एक फोल्डर मिलेगा, उस फोल्डर को डिलीट कर दो कम्प्लीटली और दोबारा से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो। जब आप दोबारा से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे नए आईडी पासवर्ड के साथ तो आपकी समस्या सॉल्व हो जाएगी DISACCORDING वाली। एक बार दोबारा से मैं उसका फोटो आपको दिखा देता हूँ, ये वाली समस्या। और जो मैंने देखा है लास्ट प्रॉब्लम जिसकी वजह से वो समस्या आती है, लास्ट कॉज बोले सॉरी, <clears throat> तो लास्ट वाला थोड़ा सा डिफरेंट है। लास्ट वाला ये है कि अगर कोई बंदा थोड़ा सा अपना दिमाग ज़्यादा लगा के इसके सॉफ्टवेयर के साथ अगर कोई छेड़छाड़ करता है फाइल मैनेजर के अंदर जाके किसी पर्टिकुलर ब्रांड में या सारे ब्रांड में कोई छेड़छाड़ करता है, तब आपको इस टाइप का वार्निंग मिलेगा, तब भी आपको इस सेम वार्निंग मिलेगा। ये वाला मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ, DISACCORDING between the software serial number and smart box serial number, ये आपको मिलेगा अगर कोई बंदा सॉफ्टवेयर के साथ छेड़छाड़ करता है। ये तीन प्रॉब्लम है मेनली जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। और हाँ, अभी मुझे याद आया एक प्रॉब्लम इसके आ, इसके अलावा भी है जिसकी वजह से भी आपको सेम प्रॉब्लम आएगी। ये प्रॉब्लम आपको तब आएगी जब मान लो आप DIAGZONE सॉफ्टवेयर किसी डिवाइस पर यूज कर रहे हैं, लेकिन ये थोड़ा रेयर है, ऐसा लोग करते नहीं है, ये एक तरह से एक्सेप्शन में आप बोल सकते हो। आप DIAGZONE इस्तेमाल कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि मैं उसमें एक्स डायग इस्तेमाल करूं, तो आपने एक्स डायग का किसी डीलर से कांटेक्ट किया, उससे आईडी पासवर्ड ले लिया, उसका सॉफ्टवेयर ले लिया, तो ज़्यादातर केसों में आपको वही वार्निंग मिलेगा, क्योंकि आपका डिवाइस का जो सॉफ्टवेयर है वो अलग होता है और सॉफ्टवेयर के अंदर का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो उससे मैच नहीं करेगा डिवाइस से और आपको सेम वार्निंग मिलेगा। उसका भी सॉल्यूशन है, उसका सॉल्यूशन ये है आपको डिवाइस खोलना पड़ेगा और डिवाइस खोलने के बाद आपको उसके अंदर सॉफ्टवेयर डालना पड़ेगा, तब जाके वो कॉम्पेटेबल होगा। ये नंबर चार है जिसकी वजह से ये समस्या आती है। तो ये थोड़ी सी रेयर रहेगी क्योंकि ऐसा ज़्यादातर लोग नहीं करते।
तो दोस्तों, जो भी इस समस्या से रिलेटेड सॉल्यूशंस थे वो मैंने सारे इस वीडियो में बता दिए हैं। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई नई कोई समस्या होगी जिसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। होने को कुछ भी हो सकता है, सॉफ्टवेयर है, software infinite number of possibilities है, कुछ भी हो सकता है। <clears throat> लेकिन मोस्टली जो प्रॉब्लम है वो ये तीन चार हैं जिनकी वजह से आपको उस टाइप का <clears throat> दिक्कत होगी, उस टाइप की आपको वार्निंग मिलेगा, आपका सॉफ्टवेयर प्रॉपर काम नहीं करेगा। लेकिन ये मैं गारंटी देता हूँ आपको कि अगर आपने ये वीडियो अच्छे से ध्यान से देखा है तो कहीं ना कहीं आपको जो प्रॉब्लम आ रही है वो वीडियो में कहीं ना कहीं आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। एक्चुअल में इस वीडियो को बनाने का मेरा कोई पर्पज़ नहीं था, लेकिन पिछले कुछ दिनों से कंटिन्यूसली मेरे पास फ़ोन आ रहे थे, मेरे पास मैसेज आ रहे थे, सबको सेम वही प्रॉब्लम हो रहा था। एक्चुअल में पिछले कुछ दिनों से डीजेड वालों ने थोड़े ज़्यादा ही कुछ अपडेट दिए हैं, इसलिए बार बार वो अपडेट आ रहे हैं, जिसकी वजह से ये दिक्कत हो रहा है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपली आप अपडेट में जाइए और वीडियो में जिस जिस टाइप का मैंने सॉल्यूशन दिया है आपकी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग, तो वो आप अपना चूज कर लीजिए। प्रॉब्लम के हिसाब से सॉल्यूशन है, तीन चार सॉल्यूशन मैंने आपको दिए हैं, तीन चार टाइप की प्रॉब्लम बताई है और आपका काम हो जाएगा। Thank you, thank you for watching my video. I will see you next video. Till then bye bye, take care, love you all.